क्या बात है? क्या सोच रही हो? कल अपनी पडोसन का ना बड़े है मैं सोच रही हुसके क्या गिप्त दू उसे ना बेबी पिंक लर का लेफ लाइनर दे दो खत्ब हो गया विचारी का देखो पडोसन आ तो रही हमारे माँ डिनर पे लेकिन तुमने अगर उस पे जरा सा भी ध्यान दिया तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा और ये बात तुम मेरी कान खोल के सुन लो हाँ तो मैं तुम्हारी हर बात कान खोल कर ही सुनता हूँ मुझ तुमने कभी कोलने नहीं दिया क्या बड़े? अरे आज एक गलती हो गई क्या हुआ? बाई से लड़ाई करते टाइम मुझ से कुट्टा निकल गया अरे पर आप कुट्टे को मुझ में रखते ही क्यूं हो? अर बेबी मंगल ग्रह पे जीवन है शादी शुदा आदमीं का तो दर्ती पे ये बेडा गर कुआ हुआ है मंगल ग्रह पे पता नहीं कौन सा चैन मिलेगा तरको चैन चाहिए पता है जितना हम शुआ दिखावा करते ना उससे जादा हमारे पास होना चाहिए और जितनी जानकारी और नॉलिज हमारे पास होती है उससे हमें कम बोलना चाहिए यही बात तो मैं समझाता हूँ हमेशा बजट से जादा खर्चा करवाती हो तो नॉलिज तुमें चाहे कुछ हो ना हो लेकिन हर बात में तुमारी जुमान पटर पटर जरूर चलती है मुझे पता था यह बात घुमाफ राके तुम मेरे तक हिलाओगे इसलिए बोला था मैंने वही मैं सोचू इतनी समझदारी वाली बात आज कैसे कर बैठी तुम अब सुनो मेरी ना समझी वाली बात पिछले च्हा महिने से मैंने तुमें जो पैसे दिये ना कुल मिला के 38,000 बैठते हैं वह और अगर मार्केट रेट लगा के उन पर इंटरेस्ट लगाया जाए ना तो 50,000 रुपे हैं वह वापिस करो चलो अपने पती को दिये पैसो पर इंटरेस्ट लगा रही हो मार्केट के हिसाब से शरम करो कुछ तुम लोगों के लिए क्या कुछ नहीं करता में चोटी बात मैं करती हैं तुम करते हो कल जब डिनर कराने ले गए थे तुम अपनी छोटी बहन को बहनोई को और जो मारी नई भू आई है जब वहां पर रोटियों के रेट पूछे पच्चिस रुपे की रोटी और असी रुपे का नान तो तुमारी भूख भाग गई थी उस्चिसने रिपीट ने करी ले तो तुमारी रोटि ने गले में फसी रह जाती की तुमारी लेगे गया था एक हपते में वापस कर दूँगा कितने दिन पहले लेको एक जड़ी ड़ा और दो झालराओ और दो पनौ और गुछ कर दो दोलते हैं